कैसे हो भाई सभी प्यारे प्यारे साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। मैं हूं आयुष चौहान। ncte ने सीबीएसई के साथ एक दिन की कॉन्फ्रेंस की, उसमें किन बदलावों पर बात हुई, अब अगला ctet कब होगा, जो बदलाव है वो कब से लागू होंगे। तो एनईपी 2020 में जो क्लासेस का बाइफर्केशन है वो चेंज कर दिया गया था, यानी 5 3 4 का मॉडल जो है वो आ गया था। पहले क्या होता था, 9 10 11 12 अलग अलग माना जाता था, उसे डिवाइड अलग किया जाता था, लेकिन अब 9 से 12 एक ही काउंट किया जाएगा 4 साल का। उससे पहले 6 टू 8 जो है वो 3 का, फिर उसके अलावा 3 4 5 को जो है तीन साल वाले बाइफर्केशन में आएगा। और जो शुरुआती 5 साल है, यानी कि जो आपका केजी सेक्शन होता है और फर्स्ट सेकंड क्लास होती है, वो पूरा एक बाइफर्केशन में आ गया, यानी 5 3 3 4 वाला जो है अब ढांचा आ गया। तो अब एनईपी में भी ये बात कही गई थी कि हम हर स्तर पर जो है टीचर्स टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट हो, ऐसी व्यवस्था करवाएंगे। अब एनईपी जो है राज्यों में लागू भी हो चुका है और लागू होने के बाद से अब मांग यही उठ रही थी कि जो एनईपी अब लागू है उसके हिसाब से टीचर्स का भी एलिजिबिलिटी टेस्ट उसी हिसाब से होना चाहिए। तो इसको लेकर कल जो है ncte की, कल नहीं तीन चार दिन पहले ncte की जो है एक दिन की सीबीएसई के साथ मिलकर कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें ये विचार रखा गया है कि first to fifth six to eight तो हो ही रहा है, अब tet एग्जाम्स को जो है सेकेंडरी लेवल पर भी इंक्लूड किया जाना चाहिए। इन सब बातों पर चर्चा हुई है, मैं आपको बता देता हूं। NCTE is working towards proposing and implementing TET at the secondary level classes 9 to 12. ये सारी जो है बातचीत ncte और सीबीएसई ने की है। अब अगला ctet कब होगा? अगला ctet आपका अगस्त में होगा। अगस्त 2024 में पहला ctet होगा। क्या ये बदलाव तब लागू हो पाएंगे? इसकी उम्मीद बहुत कम है। हालांकि अगर ये बदलाव लागू हो जाते हैं तो TGT PGT लेवल पर जिन राज्यों में TGT सिर्फ नाइन टेंथ के लिए यूज किया जाता है वर्ड, वहां पर, और पीजीटी यानी 11 से 12 के लिए, इस स्तर पर भी अब आपको tet पास करने के बाद ही नौकरी मिले। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये पॉइंट समझ आ गया होगा। बाकी आप सब चैनल पर जुड़े रह सकते हैं और कोई भी जानकारी चाहिए हो तो हमेशा आइए teachers adda.